जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Educationkey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। देखिए, बीपीएससी टीआरई 1 की अगर हम चर्चा करें तो सबसे तेजी में ये परीक्षा लिया गया, इसकी ज्वाइनिंग कराई गई, नियुक्ति पत्र बांटने के बाद जिला आवंटित किया गया, स्कूल आवंटन किया गया और इनकी नियुक्ति करवा दी गई। अब इनकी सैलरी भी आनी शुरू हो गई है। लेकिन वहीं पे अगर हम बात करें तो बीपीएससी टीआरई 2 के बहाली की प्रक्रिया जो हुई वो बहुत तेजी से तो हुई, लेकिन अब यहाँ पे आपको बता दें कि जो विलंबता हो रही है, जी हाँ, विलंबता टीआरई 2 के शिक्षकों के विद्यालय आवंटन के हो रही है, क्योंकि पिछले एक माह से भी यह पूरा नहीं हो पाया है। एक माह से यहाँ पे लगातार आपको बता दें कि ये बहाली की प्रक्रिया जो है अपना स्कूल आवंटन में लगा रहा है और परीक्षा और रिजल्ट से अधिक समय विद्यालय आवंटन में अब लगा। जितनी तेजी में मैंने कहा ना कि बीपीएससी टीआरई 2 हुआ है परीक्षा, उतने लेट हो रहा है अब इनका आवंटन। जी हाँ, आपको बता दें कि अभी इसमें रेशियोनाइजेशन होने वाला है और योगदान जब आप करने जाएंगे तो उसमें आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसका लिस्ट हम लेकर आए हैं इस वीडियो में, जरा ध्यान से देखिएगा। लेकिन अगर आपने आवाज नहीं उठाई तो हो सकता है कि ये बहाली की प्रक्रिया थोड़ा स्टे भी लग सकता है। नई सरकार बन चुकी है और आने वाली सरकार ने तो यहाँ अनाउंसमेंट कर दिया है कि हम सतासी हजार और नए पदों का सृजन किए हैं, उस बहाली के लिए हम लोग यहाँ पे तत्पर रहेंगे। लेकिन अब कितनी तेजी दिखती है इस बहाली की प्रक्रिया में, ये देखने योग्य बातें हैं, क्योंकि बीपीएससी के अब चेयरपर्सन भी बदल चुके हैं। जी हाँ, और बीपीएससी के जो नए चेयरपर्सन बने हैं आमिर सुबहानी जी, उनको अगर बीपीएससी के चेयरपर्सन अतुल प्रसाद सर से अगर कंपेयर किया जाए तो शायद ये अच्छा काम और यहाँ पे दिखा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर इन प्रक्रियाओं में विलंबता क्यों हो रही है? बीपीएससी टीआरई 2 का जिला आवंटन जो हो रहा है, स्कूल आवंटन जो हो रहा है, विद्यालय आवंटन जो हो रहा है, पिछले एक महीने से चल रहा है और अभी तक ये पूरा नहीं हुआ है। परीक्षा और रिजल्ट से अधिक समय ये विद्यालय आवंटन में लगा रहे हैं। तो बीपीएससी टीआरई थर्ड की अगर हम चर्चा करें तो नोटिफिकेशन आ चुका है इसका, लेकिन अभी सीटों का आवंटन यानी कि सीटों का जो जानकारी है, यानी कितने पदों की वैकेंसी आएगी, इसके बारे में कोई अपडेट नहीं दिया जा रहा है। तो आयोग से मैं मांग कर रहा हूं यहां पे इस वीडियो के माध्यम से कि जल्द से जल्द जो है ना छात्रों के हित में सोचा जाए और आप जल्द से जल्द जो है यहां पर इनमें कौन विषय में कितना सीट आप दिया जाएगा ये जानकारी दीजिए, क्योंकि पता चलेगा कि 23 फरवरी आ गया और यहाँ पे छात्र फॉर्म ही नहीं भर पाए। क्यों? क्योंकि छात्र तो इंतजार कर रहे हैं कि देखेंगे कि इस बहाली की प्रक्रिया में उनके लिए उनके विभाग में कितने पदों की संख्या है। वैसे मैं अपने इस वीडियो के माध्यम से उन टीआरई थर्ड के लिए जो पीआरटी के लिए आवेदन करना चाहते हैं छात्र, यानी कि प्राइमरी स्कूल के लिए जो आवेदन करना चाहते हैं, उनको मैं बोलूंगा कि आप लोग आवेदन कर लीजिए। क्यों? क्योंकि आप लोग के लिए संख्याएं ज़्यादा बताई जा रही है, दस हज़ार या ग्यारह हज़ार के आसपास का वैकेंसी आप लोग का बताया जा रहा है। तो ये अभी जानकारी मिल पाई है। लेकिन जो आवंटन सीट है अन्य विषयों का लेकर, अन्य क्लास के लेकर, अन्य वर्गों को लेकर, वो कब तक दिया जाएगा, तो ये इस वीडियो के माध्यम से हम मांग कर रहे हैं। लेकिन जो छात्र यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पर जो योगदान करने जाएंगे उनके लिए एक बांका जिला से अपडेट आया हुआ है। अब ये BPSC TRE 2 को लेकर है। जी हाँ, योगदान के समय आवश्यक कागजात जो है आप ये ध्यान में रखकर ले जाइएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है कि उपयुक्त विषय के में बिहार लोक सेवा आयोग की अनुशंसा के आधार पर नवनियुक्त विद्यालय अध्यापकों के पद स्थापन के आदेश के निर्गत किया जा रहा है, जिसमें कि इसके पश्चात विद्यालय में योगदान हेतु निम्नलिखित कागजात यानी कि डॉक्यूमेंट्स की अनिवार्यता होगी। देखिए, निम्नलिखित शिक्षकों के मामले में नियुक्ति प्राधिकार नियोजन इकाई से प्राप्त अनापत्ति प्रमाण पत्र है ना, ये अनापत्ति प्रमाण पत्र विद्यालय प्रधान के बकाया आरोप के आदि लंबित नहीं रहने के संबंधित प्रमाण पत्र, यानी कि बहुत सारे ऐसे टीचर होंगे जो कि नियोजित शिक्षक भी होंगे, जो कि यहाँ पे अब नवनियुक्त शिक्षक बनेंगे, है ना, उनकी बात की जा रही है। तो उनके नियोजन इकाई से प्राप्त जो है एक अनापत्ति प्रमाण पत्र यानी कि शपथ प्रमाण पत्र उनको लेके जाना होगा ये, ठीक। विद्यालय प्रधान यानी कि एनओसी की बात हो रही है, ये ध्यान रखिएगा, है ना। फिर उसके बाद विद्यालय प्रधान से बकाया अगर कोई ड्यूज वगैरह तो नहीं है ना, इनके फीस वगैरह को लेकर या फिर कोई सैलरी वगैरह को लेकर कोई फी अभी तक लंबित तो नहीं है कोई मामला इनके लिए, तो उसकी जानकारी के लिए एक प्रमाण पत्र देना है। नियुक्ति प्राधिकार नियोजन इकाई यानी कि ये भी नियोजित शिक्षक के लिए है, सक्षम प्राधिकार से विरमन आदेश की प्रति, जी हाँ, तो ये सारी जानकारी आपको लेके जानी है। फिर भारत सरकार अथवा राज्य सरकार के किसी विभाग के कार्यरत अगर नवनियुक्त शिक्षक है, यानी कि आप यहाँ पे BPSC TRE 2 देकर आए हैं और नए फ्रेश स्टूडेंट हैं, तो विद्यालय अध्यापकों के मामले में अपने वर्तमान कार्यालय जहां पे आप कार्य कर रहे हैं वहां से विरमन पत्र यानी कि एनओसी वगैरह लेकर आए और जो भी ड्यूज है, नो ड्यूज वगैरह का भी आप प्रमाण पत्र लेकर आएंगे, ताकि लंबित नहीं रहने के संबंधी प्रमाण पत्र आप यहाँ पे जमा करें। मतलब कि अगर आप बिहार सरकार में कार्यरत हैं भाई कोई अदर डिपार्टमेंट में भी, तो वहां से भी आप एनओसी और लेकर आइएगा, नो ड्यूज लेकर आइएगा। तो ये दो चीज तो है उनके लिए जो कि ऑलरेडी लोग जॉब में है। इसके अलावा आप लोगों ने बीपीएससी का एग्जाम दिया है, उसका एडमिट कार्ड ले जाना है, काउंसलिंग सह उन्मुखीकरण है ना, ये काउंसलिंग के दौरान आपको लेके जाना है। द्वितीय औपबंधिक नियुक्ति पत्र, यहाँ पे जी हाँ, जो आपका सेकंड वाला जो आपका औपबंधिक नियुक्ति पत्र दिया गया था उसकी चर्चा हो रही है, वो भी लेके जाना है। अंतिम नियुक्ति पत्र जो आपको लास्ट में नियुक्ति पत्र दिया गया है, है ना, आप लोग का जो चूंकि इस बहाली की प्रक्रिया में थोड़ा सा डिले भी हुआ है आप लोग का नियुक्ति पत्र देने में, तो जो अंतिम रूप से आपको नियुक्ति पत्र दिया गया वो ले जाना है। शैक्षणिक प्रमाण पत्र जिसके आधार पर आपकी नियुक्ति हुई है, आपका जो है टेंथ से लेकर अगर पीजी किए हुए हैं तो उसका प्रमाण पत्र, टेंथ हो गया, ट्वेल्थ हो गया, ग्रेजुएशन हो गया, पीजी हो गया। इसके अलावा अगर आपने डीएलएड या बीएड किया है, जिस भी आधार पर आपका सिलेक्शन हुआ है, वो प्रमाण पत्र, आधार कार्ड ले लीजिएगा।
प्रशैक्षणिक प्रमाण पत्र यानी कि वही आपका बीएड हो गया या डीएलएड हो गया, STET अगर पास है तो उसका प्रमाण पत्र। अब देखिए STET के बारे में थोड़ा सा जानकारी मैं यहाँ से दूंगा और भी आपको, है ना। फोटो का तीन कॉपी लेके जाना है, आधार ले लेना है और अपना पैन कार्ड ले लेना है। तो ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स है आपको लेके जाना है। देखिए बांका जिला से अपडेट इसको किया गया है, तो ये हमने आप तक यहाँ पे साझा कर दिया। ये जो आपका पीडीएफ है हम आपको Telegram पे अपना शेयर कर दिए हैं, वहां से इसको देख भी लीजिएगा। अब यहाँ पे ये पूर्णिया जिला के जहाँ अपडेट किया गया है वहाँ पे डीईओ कार्यालय के पास, तो कल से यानी कि तेरह फरवरी से तेरह फरवरी 2024 यानी कि कल से आप लोगों को माध्यमिक शिक्षक पात्रता यानी कि STET 2019 के संशोधित रिजल्ट कार्ड, यानी कि जो छात्र 2019 में अपना STET दिए थे और उनका स्कोर कार्ड में सुधार करने के लिए ये अपडेट दिया गया था, वो स्कोर कार्ड मिलेगा। और या तो STET 2023 आप दिए हैं और उन अभ्यर्थियों के लिए रिजल्ट कार्ड जो बन के आया है उसका वितरण जो है तेरह फरवरी से जिला कार्यालय पदाधिकारी यानी कि डीईओ ऑफिस में किया जाएगा। ये आया है दोस्तों स्थापना कार्यालय पूर्णिया के लिए, तो ये पूर्णिया में हो रहा है। जो भी छात्र पूर्णिया से हैं, है ना, ये ध्यान रखिएगा, वो अपने डीईओ कार्यालय में जाएंगे और अपना STET कार्ड जो है ले सकेंगे। तो ये एक जानकारी है आपके STET को लेकर और आपके विद्यालय आवंटन मतलब जो छात्र का हो रहा है उनके योगदान को लेकर अपडेट है। लेकिन फिर भी मैं मांग करूंगा यहाँ से कि जल्द से जल्द इन लोगों का ज्वाइनिंग कराया जाए और इन लोगों का सैलरी का सिस्टम जो है वो स्टार्ट हो जाए, ताकि एस टी जो BPSC TRE थर्ड आने वाला है उसकी तैयारी में और तेज़ी से आप लोगों को लगते हुए देखना हम लोग चाहते हैं कि आप लोग कितने तेज़ी से यहाँ पे आप काम कर रहे हैं। तो ये एक सारी जानकारियाँ थी दोस्तों यहाँ पे अपडेट की गई है। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर कोई डाउट है आपके मन में इस चीज़ को लेकर, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछ लीजिएगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। तो अभी के लिए जय हिंद।